Hello friends, welcome to physics time. तो आज हम करते हैं हमारा CDP का next topic language and thought. मतलब language और thought के बारे में अलग-अलग लोगों ने, अलग-अलग साइकोलॉजिस्ट ने क्या-क्या बोला था। सबसे इम्पॉर्टेंट है इसमें Chomsky का, उन्होंने क्या बोला था, piaget, vygotsky, Skinner, Bandura, इन सब ने अपनी अलग-अलग थॉट्स दी थी। दो-दो लाइन बोली ज़रूर थी language और thought के बारे में, तो वही देखनी है। अ, पहली चीज़ जो language डेवलपमेंट है वो किस किस फैक्टर से अफेक्ट होती है? सोशल फैक्टर से, एजुकेशनल फैक्टर से और बायोलॉजिकल से। बायोलॉजिकल फैक्टर मतलब कोई डिसऑर्डर भी हो सकता है, कुछ भी। ये तीनों फैक्टर उन्हें पॉजिटिव भी ले जा सकते हैं और नेगेटिव भी। स्टेजेस ऑफ language, language कैसे आती है? छः हफ्ते तक, छः हफ्ते का जो बच्चा होता है, एक डेढ़ महीने का बच्चा, सॉरी हाँ एक डेढ़ हफ्ते, अ, महीने का बच्चा जो होता है वो हल्की आवाज़ होती है उसकी, आ माँ बा, बस इस तरह की, मतलब हमें उसकी आवाज़ें समझ नहीं आती डेढ़ दो महीने के बच्चे की, बट वो थोड़ा बहुत तो अपने मुंह से आवाज़ निकालता है, जैसे चिल्लाता है, रोता है वो। बैबलिंग, बैबलिंग मतलब, अ, बैबल करना, मामा पापा पा मामा ऐसे ऐसे बोलता रहता है, बाबा मामा, इस तरह की वो छः महीने में शुरू करता है बैबलिंग करना। एक साल का बच्चा एक वर्ड बोलना शुरू कर देता है प्रॉपर, उसे एक वर्ड आता है बोलना, जैसे मम्मी पापा पानी, कुछ भी उसे चाहिए तो वो वन वर्ड में डिस्क्राइब कर सकता है कि उसे क्या चाहिए, ठीक है। दो साल के बच्चे को, अ, वो वर्ड्स कनेक्ट करना सीख जाता है। दो साल का बच्चा around eighteen months, around eighteen months मतलब, अ, डेढ़ दो साल का बच्चा जो होता है वो दो दो वर्ड कनेक्ट करना शुरू कर देता है। पानी दे दो, चीज़ चाहिए, तो कुछ कुछ हल्के वर्ड्स कनेक्ट कर लेता है। और दो साल से ऊपर फिर बच्चा जल्दी ही छः महीने में पूरा बोलना सीख जाता है। और ये माना जाता है कि दो से चार साल का बच्चा अपने अंदर पचास हज़ार से ज़्यादा वर्ड्स स्टोर करके रख सकता है। उसके बाद piaget और vygotsky ने language और थॉट्स के बारे में क्या कहा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चंस आते हैं। piaget बोलते थे कि जो थॉट्स है हमारे बच्चे की वो language को प्रीसीड करेंगी, language बाद में आएगी, बच्चों में थॉट्स पहले आ जाएंगी। vygotsky कहते हैं कि शुरुआती स्टेज में पहले दो साल में language और thought बच्चे की अलग-अलग होती है, जो वो बोलता है वो सोच नहीं सकता और जो सोच रहा है वो बोल नहीं सकता। दूसरी बात piaget ने बोली थी कि ईगोसेंट्रिक स्पीच, यानी खुद से बात करता है जो बच्चा, वो किसी यूज़ की नहीं है, वो यूजलेस है। लेकिन vygotsky कहते हैं, मतलब vygotsky कहते हैं प्राइवेट स्पीच को उन्होंने तो बहुत इंपॉर्टेंस दी थी vygotsky ने। प्राइवेट स्पीच जो है बच्चे को डायरेक्शंस देती है। थर्ड, piaget कहते हैं कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट और language डेवलपमेंट अलग-अलग चीज़ें हैं। language से हमारी आ, आ, मतलब भाषा से हमारी डेवलपमेंट नहीं हो सकती, हमारी डेवलपमेंट होने के बाद हमारी language आएगी। लेकिन vygotsky ने बोला है कि language बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी कॉग्निटिव डेवलपमेंट के लिए। तो ये डिफरेंस टेबल याद रखना भाई, इसमें में से तीन चार क्वेश्चंस निकल जाते हैं। नेक्स्ट skinner, operant conditioning दी थी इन्होंने, जहाँ पर इन्होंने री रीइंफोर्समेंट की बात की थी। skinner ने uh, skinner ने क्या बोला था? Skinner argued that children learn language based on behaviorist reinforcement principle by associating words with meaning. अगर हम उन्हें रीइंफोर्समेंट्स दें, उन्हें वर्ड्स के साथ मीनिंग बताएं, तो उन्हें प्रॉपर तरह से गाइड किया जाए तो बच्चे अपनी language डेवलपमेंट कर सकते हैं। यानी पेरेंट्स अगर उन्हें operant conditioning दें, उन्हें रीइंफोर्समेंट दें, तो उनकी language सुधार सकते हैं। ऐसा हो सकता है कि बचपन में बच्चा कुछ गलत चीज़ें सीख रहा हो या कुछ गलत बोलना स्टार्ट कर दे, तो पेरेंट्स उन पर रीइंफोर्समेंट लगा के उनकी language को ठीक कर सकते हैं। उन्होंने अपनी बुक वर्बल बिहेवियर में भी इसके बारे में डिस्क्राइब किया है। उसके बाद Chomsky, ये बहुत इंपॉर्टेंट है language thought से रिलेटेड। इन्होंने तीन चीज़ें दी थी, L A D, U G, G G, तीनों के बारे में ही पूछते हैं। चिल्ड इन्होंने बोला था children do not learn but naturally acquire it through an initiate language device. इन्होंने बोला कि language जो है बच्चा सीखता नहीं है, वो अपने आप उसकी नेचुरल आती है उसकी एक language डिवाइस से जो उसके अंदर होती है। तो उसका न्यूरोलॉजिकल सिस्टम है ना ह्यूमंस का, वो एक language डिवाइस रखता है। उस language डिवाइस का नाम क्या है? Language acquisition device, L A D. इसकी फुल फॉर्म याद रखना। उन्होंने कहा कि हर बच्चे का, हर बच्चे के पास एक यूनिवर्सल ग्रामर होती है, यूजी। मैंने पहले ही बोला तीन चीज़ें हैं, L A D, U G and G G. तो ये जो है यूनिवर्सल ग्रामर हर एक बच्चे के पास होती है जहाँ से वो सीखता है। Third, children are exposed to infinite data and given data L A D produce a finite set of grammar rules. अब बच्चों को एल ए डी के साथ पूरे इन्फानाइट डाटा के साथ छोड़ दिया पूरे वर्ल्ड में। अब वो ये तो नहीं है कि हंड्रेड परसेंट सीखेंगे, वो उसमें से कुछ अपने लिमिटेड सेट्स और रूल्स बना लेंगे, फाइनाइट ग्रामर रूल्स। तो उसको बोलते हैं जनरेटिव ग्रामर, जो उन्होंने यूनिवर्सल ग्रामर में से अपनी निकाल ली, कुछ रूल सेट कर लिए अपने बनाने बोलने के लिए। तो जनरेटिव ग्रामर क्या होता है? Set of rules that enables to understand sentence but of which we are usually totally unaware. मतलब हमें नहीं पता वो क्या चीज़ है, लेकिन आ, कुछ चीज़ें हैं हम बोलेंगे हमें आती नहीं, लेकिन हम सुनते हैं तो हमें पता होता है वो आती है। तो हम पूरी यूनिवर्सल ग्रामर में से जो जनरेट कर लेते हैं अपनी ग्रामर, उसे बोलते हैं जी जी। Example, that's how you say it rather than how that's you say it. उसे मतलब उसे ये मत बताओ कि ये कहना कैसे है, वो अपने आप सीख जाएगा कि उसे क्या कैसे कहना है। तीन थ्योरीज आई language डेवलपमेंट की हमारे पास, एक बिहेवियरिस्ट की थ्योरी, एक नेटिविस्ट की और एक इंटरैक्टिविस्ट की। इंटरैक्टिविस्ट वाली थ्योरी तो ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, ये नहीं करनी। बिहेवियरिस्ट और नेटिविस्ट कौन कौन थे? बिहेवियरिस्ट आए skinner और bandura, इन्होंने बोला था रीइंफोर्समेंट और इमिटेशंस के बारे में कि operant conditioning दो बच्चों के बिहेवियर और language का रिलेशन है। नेटिविस्ट जो थे Chomsky थे, उन्होंने एलएडी की बात की थी। उन्होंने बायो एलएडी जो है बायोलॉजिकली प्रिपेयर करता है बच्चों को सीखने के लिए यूनिवर्सल ग्रामर से, उन्होंने ये बोला था। इसके कुछ questions, the fastest period of language development is early childhood होता है, या इन्फेंसी या चाइल्डहुड बोल सकते हैं। जीरो मतलब बर्थ से पाँच छः साल तक का बच्चा सबसे ज़्यादा language जल्दी सीखता है। Language dash thought processes, language और thought का रिलेशन बताना या language, देखो अब यहाँ पर हमने किसी की थ्योरी नहीं बोला, हमें अपने हिसाब से आंसर देना है। Language does not influence the thoughts नहीं, language can not determine the thought नहीं, टोटली गवर्न्स, ऐसा भी नहीं है कि वो उसे बिल्कुल नहीं गवर्न कर रही, बिल्कुल भी थॉट्स और language इंटररिलेटेड नहीं है, बट ऐसा भी नहीं है कि language और थॉट्स फुली डिपेंडेंट है। तो has a influence on our thoughts, language का अपनी थॉट्स पे इन्फ्लुएंस है, टोटली नहीं है बट कुछ तो है। Next question, which theory believes that parents reinforcement help children to learn appropriate sounds? Children को अप्रोप्रिएट साउंड सुनने के लिए कौन सी थ्योरी ने, कौन से थे जिन्होंने बोला था कि माँ बाप बच्चों की हेल्प कर सकते हैं? बिहेवियरिस्ट ने बोला था कि रीइंफोर्समेंट, रीइंफोर्समेंट बच्चों की हेल्प कर सकता है, बिहेवियरिस्ट skinner ने बोला था ये चीज़। Next question, according to Noam Chomsky, Chomsky the brain contains a neutral system design for understanding and learning language called. Brain के अंदर कौन सा न्यूट्रल सिस्टम होता है, कौन सी डिवाइस होती है? एलएडी, language एक्विटिशन डिवाइस। बाकी सब तो एलएडी बनती ही नहीं, एलएडी है, एलईडी नहीं है, कभी एलईडी सोच लो अपनी घर वाली। Which theorist believe that thoughts come before language? कौन से ऐसे थ्योरिस्ट थे जिन्होंने बोला था कि थॉट्स पहले आती हैं, language बाद में आती है?
piaget ने बोला था। piaget तो language को बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट नहीं देते थे। piaget के लिए तो ईगोसेंट्रिक स्पीच भी कुछ नहीं थी, उनके लिए language भी कुछ नहीं थी। वो तो ये कहते थे डेवलपमेंट का language का कोई रिलेशन ही नहीं है, language तो बाद में आएगी, बच्चा अपने अलग सोच बनाएगा। तो ये piaget बोलते थे। सो ये थे हमारे कुछ language थॉट्स के क्वेश्चन। एक या दो थ्योरीज और रहती हैं इसमें, जो मतलब यहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चंस आपके कवर हो जाएंगे जो थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस हैं, और जो जनरल क्वेश्चंस हैं वो प्रीवियस ईयर से कवर हो जाएंगे। अभी मेरा फिजिक्स वाला जो चल रहा है वो सेशन, उसे चलने दो, एक या दो दिन में जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा उसके बीच में मैं आपके CDP के प्रीवियस ईयर्स भी करवा दूंगी। तो प्लीज़ हैव पेशेंस, क्योंकि मैं अकेली हूँ, CDP, physics एंड सब कुछ मैनेज करना थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। So thank you for your support and please like the video and subscribe the channel.